ओम नमस्य जी जैसे आज के समय में हर युवा की बारवी कक्षा तक पढ़ाई अनिवारे होती है मतलब अगर बारवी तक आप पढ़ चुके हो तो ठीक है आप पढ़े लिखे माने जाओगे एसा भारत देश में एक प्रता होती थी कि पढ़ाई के साथ साथ ब्रमचारे अनिवारे है हर विद्यारती के लिए कम से कम 12 साल का ब्रमचारे ये क्यों करवाया जाता था? ताकि शरीर की ग्रोथ हो सके, बुद्धी और शरीर का बल बढ़ सके, चक्र एक्टिवेट हो सके, शरीर सुन्दर और स्वस्त बन सके और सबसे बड़ा फाइदा आपकी संतान जो है वो तेजस्वी पैदा हो सकी इसलिए अयरुवेद में वजर का बहुत जादा महत्तो बताया गया और अब तो बहर के लोग भी इस चीज़ को अपनाने लग गए आपने सुना होगा अपनी एनरजी को सेव करना, धातु को सेव करना तो ब्रमचारे अगर घर पर फोलो करना है तो इसमें क्या क्या आता है, कैसे क्या होगा चली जानते हैं तो सबसे जुरूरी चीज़ जो ब्रमचारे में आती है वो है वजर धातु की रक्षा मतलब आपको कुछ गलत नहीं देखना मुबाइल में, सोचना नहीं है आपको कुछ गलत, गलत क्रिया नहीं करनी बस वजर धातु की रक्षा करो जब तक कर सकते हो, क्योंकि जितना करोगे उतना फाइदा मिलीगा इसका दूसरा नियम है सुबह ब्रहमूरत में उठ जाना, सुबह जब आप ब्रहमूरत में उठते हो तो ब्रहमाड पोजिटिव उर्जा देता है, जो उर्जा पुरा दिन आपके अंदर रहेगी तीसरा नियम है प्रानायम और ध्यान ये मुख्या है प्रानायम आपकी धातू को ऊपर खींसता है आपकी धातू का जो सार है उसको ऊपर खींसता है और ध्यान आपकी सोच सही रखेगा कामवासना को खतम करेगा और आपकी उर्जा को केंदरीत करेगा पहले के समय में न हर क कोई ध्यान और प्रणायम से दिनी की शुरुवात करता था वो चाहे कोई योद्दा हो पहलवान हो रिशी मुनी हो राजा हो हर कोई हमारे सनातन धर्म के भगवान भी सूबह की शुरुवात ध्यान और प्रणायम से करते थे ध्यान और प्रणायम आपको आपके शरीर को बह फिर ओम का जाब चोथा नियम है सात्विक भोजन क्योंकि अगर गलत खाओगे नोनवेज खाओगे फास्ट फुड खाओगे तीका खाओगे यह सब खाओगे तो कामवासना आएगी नाइट फोल हो जाएगा आपकी उर्जन निकल के ही रहेगी वह आपको बेनिफिट नहीं देगी पाच्वा नियम अध्यात्मिक ज्यान यह जुरूरी है लेना ताकि एक अनुशासन और मोटिवेशन आपको मिलता रहे समय समय फिर छाटा नियम वयाम अनिवारे भ्रमचारय में वयाम अनिवारे है आप जोआ नो खूब दड़ बैठक लगाओ बहुत सारे दड़ उआपने अंह competed कर सकते हो अपनेआपको अलग बना सकते हैं अब आता है आप सबका स्वाल हर किसो का स्वाल कि ब्रमचारह की अनरजी इसकुक्ति करो depreciate क्या और मिलता निद के भाद बढ़ जाएगी quantity खट जाएगी मतलब कम समय में आपकी नीड पूरी हो जाया करेगी क्योंकि आपकी बोड़ी में उर्जा रहने लग जाती है ब्रमचारा से फिर आता है सुन्दर्ता अट्रैक्टिव बोड़ी 84 दिन के बाद जब इस उर्जा का सार उपर की तरफ जाता है तो आप खुद देखना एकदम से कितना ग्लो आएगा आपके उपर शरीर का बल क्या आप जानते हो इस धातू का लिंक टेस्टेश्रोन से भी है इसलिए जब आप मस्टरबेट करते हो मतलब अपनी धातू को निकालते हो तो कमजोरी फील होती है ठकान, स्टैमिना, लो य यह सब चीजे होने लगते हैं शरीर के साथ क्योंकि टेस्टेश्रोन लो जाता है एकदम से बोडी को जटका लगता है बहुत बड़ा और जब इस धातू को आप बचाते हो तो टेस्टेश्रोन हाई होता है जिससे शरीर का बल बढ़ता है और कम वरकाउट करके कम डाइट दिवायाम करते हैं करते हैं ब्रेंग जब आप इस इरख्षा करने के साथ-सको बचाओगे और ध्यान और प्रणायम करोगे तो ध्यान प्रणायम को इतना शार्प और शान्त बना देगा कि अब अब सोच भी जीनियस मतलब आप जीनियस बन जाओगे वो स्टेज आपके पास आजाएगे लेकिन इसमें बहुत मेहनत चाहिए एडवांस लेवल का है बहुत बाकी सब हो जाता है ठीक है बस फोलो करो जितना मतलब फोलो करते रहो ठीक है बिना कुछ आगे का सोचे बस अपना ओ इतना कर अपनाओ और फिर देखना सुन्दरता बल कितना कुछ आपको मिलेगा आनंद एक अगरता बहुत सारी चीज़े आपको मिलेगी शरीर को लेकर तीन महीने बाद यह सब फाइदे सब आपको मिलेंगे अगली वीडियो किस पर चाहिए कमेंट करे धनावाज जाहिंज भारत ह पर हरमादेव